हेलो गाईस मैं प्रियंक आपका मेरे किचिन में स्वागत है चली वीडियो स्टाट करते हैं आज हम मक्य की खस्ता पूरी बनाएंगे चली वीडियो स्टाट करते हैं में घो काटा ही इतना ही मक्य का आठा ले लिए यह मक्य का आठा भी चाहिए दोनों बनाएंगे खस्ता पूरी मक्य की वो अच्छी बन पाएंगे इसलिए sut Jeffrey मक्के का आटा लिया है और हमें इतना ही मक्के का भी आटा लेना है देखिए हमने यह मक्के का आटा इसे भी हमने साफ करके ले लिया है अब इन दोनों आटों को गेहू और मक्के के आटे को एक में कर लेते हैं हमने एक कटोरी गेहू और मक्के का आटा एक कटोरी दोनों को ले लिया है अब इसमें हम डालेंगे अजवाइन देखें आटे को हमने डाल दिया अब इसमें अजवाइन डालेंगे हमने अजवाइन लिया है अजवाइन को में ऐसे मसल लेना है मसल के ऐसे हमें इसमें डालना है इससे डाल देने से स्वाद बर्जा था है इसका स्वाद निकल के आता है इसलिए अजवाइन को कभी भी ऐसे ही किसी कोई चीज बना रहे है अजवाइन को मसल करी डाले हमने डाल से खंवे तेल की पदाव करें तरहें अपी है जो तेल आप Yeah अब ऐसे ही अच्छे से पर, दोनों आटों को अच्छे से गेहुआ और मक्कवाथे कहाः अच्छे से मिल जाएग। अब इसे आटा घूत के हमें तैयार कर लेब ना है। देखे हमें इसे हैं इसे हमें अच्छेसे मिला दियां, अब आटा हम घूत लेगे नानी odor देखें हमने आटा लगा के तयार कर लिया है अब इसे 10 मिट के लिए हम रेष्ट करने के लिए रख दे रहा है दस मिट बार इसे हम बनाएंगे खस्ता पूरी मक्य की आटे की आप लोग सोच रहें कि यह काला क्यों दिख रहा है क्योंकि हम नहीं काला गेहूं के आटे का का देखें द रुगा है और थाथ बोगया है आटा हमें रहा है हम पूरियाना सुरू करेंगे हम ने सुख राटा साइड में रख लिए जाए जगान नहीं इसलिए सबस्केतर भशेहल वह साईड में रख लिए है आटे को और छलिए हम बनाते में चकला ले लिआ अब इसम देखे ये दिसे हम लोगा सिंपल गेहूं आटे की मतलब पूरी बनाते हैं उससे थोड़ी यह मोटी होनी चाहिए यह पतली नहीं रहती है इसे थोड़ा मोटा उसको उस पूरी से इसे थोड़ा मोटा रखना है तभी अच्छी पूरियां खसता मतलब बन के तयार होंगी पूलिंगी नहीं इसलिए उसकी अपेक्षा इसे में थोड़ा मोटा रखना है मक्य के आटे की जो हम बना रहा है कि देखिए हमने इतना तोड़ लिया है अब इसमें से हम निकाल के एक वह ऐसे ही गोल घुमाते हुए हमें देखिए ऐसे ही अच्छी से में मसल इसको मल दे देख सकते हैं उप यह कैसे पेड़े के जैसे दीख रहा है अब इसे हम बेल के त्यार करेंगे इसमें में लगाएंगे सूखा आटा अब इसे हम इस पे रखेंगे देखे आविसे में पुरी अपनी प्यार करनी है दिखाते हैं हम आपको बस इतना ही होना चाहिए देखे पास से उठाके हम आपको दिखा देते हैं इतना ही मोटा देखे यह इतना मोटा होना चाहिए गई मख्य की आते की पूरी बनाते समय के बातों का ध्यान अहिसे ही मोटा रखना पड़ता है तो ये फुलेंगी नहीं खस्ता पूरी बना रहा हैं ऑर इसे घंदी पहली दफार किया अब इसे ही हम एसे कर के पूडी तयार किया ऐसे ही हम सारी पूडिया तयार कर लें तेल गरब हो जाएगा, तो हम अपकी फूरी तलेंगे, देखिए, टेल को पहले हम चेक कर लेते हैं, गड़ी तो इस थोड़ा हो आटे में से आटे। जो दीचेक कोले, следующ कोई छप्टा कर दिया सके। आखेया, चेक्कार लिया करें कि वह मतलब सही से गरम भुआ नहीं पेकिशार तेल गरब हो गया words अब हम अपनी पुडिया तलेंगे मक्य की, पुडिया डालना सुन करेंगे तेल में तेल देखें, तेल देखीँ गरम हो गया है इसे च्ट्वडा हिलाते हुगे एकई कईछनी डालेंगे इसे चुड़ा हिला लेते हैं उसके ऊजिक बास से दूसरा डालेंगे कि यह मक्के की पूली है कि ऐसे ही इलाद के लिए में उसे करना है देखें यह फुरना है अच्छे से नीचे अच्छे से सिपसा है यह दूसरा डाल देते हैं देखें हम दूसरा वाला डाल दिया है इस तो डालके चुले का मतलब तेज होना चाहिए, खम नहीं रखना है, अब इसे ही लागते हुए हमें पुलियों को तलना है, देखिए, यह भी पुल गई, अब इसे हम पलाड देते हैं, देखिए, तिपी अच्छी नाल हो गई है, देखिए, पहली बार जो डाला था, वो तयार हो गई है पुलियों, अब इसे निकाल लेके हैं, ऐसे ही रख के, अच्छे पी इसका पेल दो है, निकल गई है, और उसके बास यह जाएगा प्लेट में, अब इसे लिए ऐसे ही करते हैं, हमें अच्छे से पुलियों को सेखना रहता है, लाल होने तक, इस पुलियों इसे लाइर नो दो, आप देख सकते हम दो कालर कैसा रखा है, इसे यो ना चाहिए, तभी खाने में यह अच्छी लगेगी, क्योंकि यह मक्bies की है, इसलिए दोनो साइड लाल होना चाहिए, ऐसे ही कलर, इसे भी हम प्लेट में रख देते हैं इसे करते हुए हम सारी पूरियों को तल दिया पूरिय हमारी हो गई तयार देखिए इसे भी हम निकाल लेते हैं हम ने चुले को बन कर दिया अब इसको भी बाहर निकाल लेते हैं अब यह देखिए मक्के की खस्ता पूरिय बनके हो गई है तयार आप देखकते हैं अगर आपको रेश्पी समझ में आये तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें चलिए हम पूरियों को तोड़ के दिखाते हैं पूरी को यह कितनी थस्ता हुई है आप देख सकते हैं कितनी इच्छी पूरी बनके तयार हुई है यह की बार हमने दबाया तुरन तूट गया